दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में भी RAM कम है और RAM को लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कि भाई मेरे फ़ोन में RAM बहुत कम है, तो इस video में आपको कुछ ऐसे सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल कर कर आप अपने फ़ोन में RAM को इंक्रीज कर सकते हैं। आप अपने फ़ोन में जितना मन चाहा उतना RAM इंक्रीज कर सकते हैं। दो जी बी, चार जी बी, छः जी बी, आठ जी बी, जितना आपको इंक्रीज करना है उतना आप कर सकते हैं। ये आपका वर्चुअल RAM इंक्रीज होगा, जिससे कि आपका फ़ोन अगर स्लो चलता है, लैग करता है, हैंग करता है, वो सारा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि अगर हमारे फ़ोन में RAM कम रहते हैं तो हमारा फ़ोन हैंग करने लगता है, लैग करता है, सही से कोई एप्लीकेशन काम नहीं करता है, ये सारा प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर कुछ सेटिंग्स करना होगा। तो सेटिंग्स कौन सा, उसे कैसे अप्लाई करना है, तो video को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और video को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं Tech Shivam Soni YouTube channel.
तो दोस्तों हम आ गए अब अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर। अब मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने नॉर्मल से फ़ोन में RAM को इंक्रीज कर सकते हैं। आपका कोई भी फ़ोन हो, किसी भी कंपनी का फ़ोन हो, आप सभी फ़ोन में RAM को इंक्रीज कर सकते हैं। दो जी बी, चार जी बी, छः जी बी, जितना आपको RAM इंक्रीज करना है, बढ़ाना है, उतना आप बढ़ा सकते हैं। उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर कुछ सेटिंग्स करना होगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर एक छोटा सा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। ज़्यादा बड़ा एप्लीकेशन नहीं है, सिर्फ चार एम बी का है। आपके फ़ोन में ज़्यादा स्टोरेज भी कवर नहीं करेगा। तो उस एप्लीकेशन को यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो आपके फ़ोन में अभी RAM है वो है your device RAM five point eighty five G B. मेरे फ़ोन में छः जी बी RAM है। तो यहाँ पर देख सकते हैं छः जी बी RAM का जो मेरे फ़ोन में अभी RAM है वो यहाँ पर दिखा रहा है। और मुझे और भी ज़्यादा इंक्रीज करना है तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डाउनलोड मोर पर नीचे यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आप जितना अपने फ़ोन में RAM इंक्रीज करना चाहते हैं उतना कर सकते हैं। दो जी बी, चार जी बी, आठ जी बी, सोलह जी बी, इतने तक करिएगा आप, दो से लेकर सोलह जी बी तक। नीचे आपका जो RAM है वो काम नहीं करेगा। तो मैं यहाँ पर अपने फ़ोन में एट जी बी RAM इंक्रीज करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं एट जी बी पर प्रेस किया और यहाँ पर डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, डाउनलोड एट जी बी RAM, इस पर आपको टैप करना है श्योर पर। उसके बाद यहाँ पर दो या तीन सेकेंड का ऐड आएगा, तो यहाँ से आपको नो thank कर देना है। और उसके बाद जो आपका RAM है वो आपका डाउनलोड होने लगेगा। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, यहाँ पर पाँच या छः सेकेंड लगेगा। उसके बाद जो आपका RAM है आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा और आपके फ़ोन का RAM इंक्रीज हो जाएगा। बहुत ही आसान तरीके से आप अपने फ़ोन के RAM को इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पर सौ परसेंट होते ही आपके फ़ोन में RAM इंक्रीज हो जाएगा। यहाँ पर देखते हैं टोटल हो गया है। उसके बाद यहाँ पर स्वीट का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले मेरा था छः जी बी, अब आठ जी बी बढ़ गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तेरह point eighty five G B, यानी कि आठ जी बी तक मेरे फ़ोन में RAM इंक्रीज हो गया है। तो इस सेटिंग से आप अपने फ़ोन में RAM को इंक्रीज कर सकते हैं। आप डायरेक्टली अपने फ़ोन के सेटिंग में जाइएगा और वहां पर अगर RAM आप चेक कीजिएगा तो वहां पर आपको RAM देखने को नहीं मिलेगा। ये आपका इसी एप्लीकेशन के अंदर RAM रहेगा। ये जो आप एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिएगा इसी एप्लीकेशन के अंदर आपको RAM ये मिलेगा। ये वर्चुअल RAM है। ये आप कोई भी एप्लीकेशन जैसे डाउनलोड कीजिएगा, कोई भी गेम डाउनलोड कीजिएगा, वो आपका लैग नहीं करेगा और ना ही आपका फ़ोन कहीं भी हैंग करेगा। ये आपका इस एप्लीकेशन के अंदर ही RAM रहेगा और आपका जो फ़ोन है बिल्कुल स्मूथ चलेगा। ये बिल्कुल वर्चुअल RAM है, ये आपको सिस्टम के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। ये आपको इसी एप्लीकेशन के अंदर ये RAM देखने को मिलेगा। तो इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कीजिए और अपने फ़ोन के RAM को इंक्रीज कीजिए, जिससे कि अगर आपका फ़ोन हैंग कर रहा है, लैग कर रहा है, ज़्यादा एप्लीकेशन आप अपने फ़ोन में नहीं रख पा रहे हैं, तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपके फ़ोन का वर्चुअल RAM इंक्रीज हो जाएगा और अपने फ़ोन में आप जितना मन चाहा उतना एप्लीकेशन रख सकते हैं, वीडियो रख सकते हैं। और ये जो एप्लीकेशन है बिल्कुल जेन्युइन एप्लीकेशन है, आप अपने फ़ोन में इसे एक बार जरूर ट्राई कीजिए। ये आपका एप्लीकेशन देखने को मिलेगा कहाँ, तो डायरेक्टली आपको जाना है प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है मोर RAM. यहाँ पर आपको मोर RAM सर्च करना है। मोर RAM सर्च कीजिएगा तो सबसे ऊपर में ही आ जाएगा डाउनलोड मोर RAM सिमुलेटर। इस पर आपको टैप करना है और टैप करने के बाद यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये ज़्यादा बड़ा एप्लीकेशन नहीं है, सिर्फ चार एम बी का है। उसके बाद आप अपने फ़ोन में RAM को इंक्रीज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन का RAM इंक्रीज कर लीजिए। तो I hope कि आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल साबित हो। तो वीडियो को लाइक कर दे, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।